हम शौचालय बनाने का काम करेंगे और उसके साफ़ सफाई और हर एक रख रखाव की व्यवस्था करेंगे। नगर निगम के कर्मचारी हैं तो उनको स्वच्छ और स्वस्थ रखना ये हमारी जिम्मेदारी है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। bihar के सभी नगर निकायों में चुनाव होने हैं, जिसको लेकर नामांकन की प्रक्रिया समाप्त हो चुकी है। सभी प्रत्याशी अपनी एड़ी चोटी का जोर लगाने मैदान में उतर चुके हैं। और अब अगर बात bihar के मुख्य केंद्र यानी कि राजधानी patna की करें तो राजधानी patna से मेयर प्रत्याशी के तौर पर मैदान में उतर चुकी हैं Vinita Bittu Singh, जिन्हें पहचान की ज़रूरत नहीं है। ये समाज सेवी हैं, जनता के बीच से आई हैं और जनता ने ही इन्हें यहाँ भेजा है। आज हम इनसे खास बातचीत करेंगे इस इंटरव्यू में और जानेंगे कि जब ये patna की मेयर के तौर पर सामने आएंगी जनता के बीच तो इनकी क्या कुछ प्लानिंग है, बदलते patna की क्या तस्वीर ये देखती हैं। और ख़ास बात तो ये है कि आज Vinita Bittu Singh को सिंबल भी मिला है, तो इनके सिंबल में क्या कुछ खास है और इसका इनका सिंबल क्या है, इस पर भी चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले मैम आपका स्वागत है हमारे चैनल में।
धन्यवाद, आप सभी को मेरा नमस्कार।
मेयर प्रत्याशी के तौर पर patna में मैदान में उतर चुकी हैं, आपको ऐसा क्यों लगा कि नहीं अब जनता के बीच आने की सख्त ज़रूरत है, जब तक मैदान में नहीं उतरेंगे शायद patna की तस्वीर नहीं बदल पाएगी?
देखिए, हम अपने शहर से, शहर में रहने वाले लोगों से और उनकी हर एक सम-, समस्याओं से हम अवगत हैं और हम जानते हैं कि आज उनकी समस्या क्या है।
जी।
तो एक समाज सेवी के रूप में जब हम उनके बीच में गए और उनका हम समस्या, उनका समस्या को हम जाने, तो मुझे लगा कि नहीं, अगर नगर निगम में जो बजट भी आया उस पर भी कोई काम नहीं हुआ और उसकी जानकारी मुझे है, तो जो मेयर रह चुके हैं, डिप्टी मेयर रह चुके हैं, तो उन्होंने भी तो कुछ नहीं किया, तो विकास के नाम पर क्या हुआ? तो ऐसे में मेरा फ़र्ज़ बनता है, मेरा दायित्व बनता है कि हम इस, हम इस क्षेत्र में आए, हम मेयर के लिए प्रत्याशी के रूप में जनता के समर्थन से, उनके सहयोग से, उनके प्यार के वजह से हम ये फैसला लेने के लिए ये हुए, मजबूर हुए कि नहीं, मुझे भी इस लाइन में आना है, अपने शहर को स्वच्छता की ओर ले जाने के लिए, उसके विकास की ओर ले जाने के लिए। क्योंकि आप अगर पूरे शहर में अगर आप घूमती हैं तो या patna सिटी चले जाइए, राजेंद्र नगर चले जाइए, अशोक राजपथ चले जाइए, या मेयर जो हैं और जो रह चुके हैं उनके वार्ड में भी जाइए, तो समस्याओं का अंत आपको कहीं नहीं दिखेगा।
जी।
जो समस्याएं थी उनके वार्ड में भी है, तो आखिर काम क्यों नहीं हुआ? तो इन सब समस्याओं को देखते, देखते हुए हम यही सोचे कि नहीं, हम मेयर प्रत्याशी के रूप में आएंगे और हम अपनी जनता को, अपने शहर को इन समस्याओं से उबारेंगे।
इतना बड़ा जन समर्थन है आपके साथ, लोगों का प्यार, विश्वास और साथ है, क्या चुनौतियां हैं आपके सामने इस मेयर के चुनाव में?
देखिए, चुनौती की जहाँ तक बात करें तो चुनौती ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि पहले ये था सिलेक्शन था जो वार्ड पार्षद लोग चुनते थे और उन्हीं के बीच का ये खेल था। लेकिन आज क्या है कि जनता इसको चुन रही है, तो ये अब इलेक्शन है और सरकार हमको इतना बड़ा मौका दी है, तो इसलिए हम अपने को बहुत ही खुशनसीब समझते हैं कि मुझे ये मौका मिला और इसके लिए मैं जनता का भी ये करना चाहती हूँ और मेरे लिए चुनौती नहीं है। जी।
चुनौती नहीं है, आपके लिए अवसर है, जिस अवसर को आपने जी।
नहीं। जी, मेरे लिए अवसर है जिसको हम अपने शहर के लिए इस चीज़ को हम अपने शहर को एक विकास की ओर, विकसित patna की ओर देखना चाहते हैं, इसलिए ये मेरे लिए अवसर है।
आपके लिए अवसर है patna की जो वर्तमान स्थिति है, जो वर्तमान तस्वीर है, जब आप मेयर के रूप में चुनी जाएंगी तो किस तरीके से इसे बदलते हुए आप देखना चाहेंगी?
हाँ हाँ। सॉरी।
जो patna की तस्वीर आपके कार्यकाल में होगी वो कैसी होगी, उसकी छवि क्या होगी?
देखिए, उसकी छवि जो हम आपको दो तीन महीने में वो दिखने लगेगा। जैसे अभी आप देखिए हमारे शहर में शौचालय की बहुत कमी है और ख़ास करके महिलाओं के लिए, तो हम शौचालय बनाने का काम करेंगे और उसके साफ़ सफाई और हर एक रख रखाव की व्यवस्था करेंगे। जो बच्चियां हैं जैसे स्कूल में, तो उनको सैनिटरी पैड का वो हम मुहैया कराएंगे।
जी।
तो मेरी बहुत सी प्राथमिकताएं हैं जो कि हम अपने बच्चों के लिए, अपने शहर के लिए, हर वार्ड के लिए, उनके लोगों के लिए, उसमें रहने वाले लोगों के लिए हम करना चाहते हैं। तो अवसर आएगा, वो आप भी देखिएगा। जी।
तो जब नगर निगम की बात होती है तो दिमाग में सबसे पहले स्वच्छता आती है, लेकिन मैं आपसे एक और सवाल पूछना चाहूँगी, वो है युवाओं के लिए, युवाओं के रोज़गार के लिए और ख़ासकर patna की महिलाओं के लिए।
हाँ।
ये दो मुद्दे बेहद अहम हैं bihar में, तो इस पर कैसे काम करेंगे, क्योंकि नगर निगम बहुत बड़ा अवसर है।
हम्म। हम्म। महिलाओं के लिए, महिलाओं को तो पहले हमें सुरक्षित करना होगा, उन्हें हर क्षेत्र में।
जी।
और जो बहुत ही गरीब महिलाएं हैं तो उनके हम जैसे कुटीर उद्योग, पापड़, अचार, ये लोग जो महिलाएं घर में बनाती हैं, आज भी आप देखती होंगी कि बहुत सारी महिलाएं ऐसी हैं, लेकिन बहुत सारी महिलाएं इन सब लाभों से भी वंचित हैं।
जी।
तो मेरी ये प्राथमिकता होगी कि हम उन्हें अवसर प्रदान करें और उन्हें आगे लाने का काम करें। और युवाओं के लिए जहाँ तक बात है तो युवाओं के लिए सरकार की ओर से हम उनसे बात करके युवाओं के रोज़गार के लिए हम बात कर सकते हैं। लेकिन हाँ, आप देखती होंगी यहाँ कहीं प्ले ग्राउंड नहीं है बच्चों के खेलने के लिए, जैसा मुजफ्फरपुर में आप देखती हैं।
जी।
तो मेरी ये कोशिश होगी कि हम यहाँ भी उन्हें एक अच्छा सा ग्राउंड बना के दें, जिसमें कि हमारे युवा अपना बौद्धिक शारीरिक विकास करें और युवाओं के लिए हम सरकार से फिर बात करेंगे और क्या हो सकता है वो मेरी योजना में रहेगा।
तो आप खुद को एक राजनीतिज्ञ के रूप में नहीं देख रही हैं, एक समाज सेवी के रूप में देख रही हैं जो जनता के बीच से ही आई है और जनता के बीच वापस जाने की तैयारी में है।
बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि राजनीतिज्ञ तो हम नहीं जानते हैं, लेकिन समाज सेवी के रूप में, क्योंकि जो जनता की समस्या है, जो लोगों की समस्या है, हम उनको बहुत ही पास से देखे हैं, तो उन समस्याओं का निराकरण करना बहुत ही ज़रूरी है।
जी।
तो बस हम इसी के लिए आ रहे हैं।
जी मैम, मेरा एक एक और सवाल है, वो ये है कि आए दिन निग, जो निगम कर्मी है उनकी स्ट्राइक होती है क्योंकि वो संतुष्ट नहीं है शायद अपने भत्ते से या जो मेयर है उनसे, लेकिन जब आप मेयर के रूप में उस कुर्सी पर बैठेंगी तो निगम कर्मियों से जो आपका कनेक्शन है वो आप कैसे मेंटेन करेंगे और उनके लिए क्या खास?
हाँ। हम्म। हम्म। नगर निगम के कर्मचारी हैं तो उनको स्वच्छ और स्वस्थ रखना ये हमारी ज़िम्मेदारी है, तो हम उनके लिए आते हैं तो हम ज़रूर करेंगे उनके लिए भी।
चलिए मैम, ये तो हो गई मुख्य बिंदुओं पर बात हो गई। अब आपके सिंबल पर बात करेंगे, चूँकि आज आपको सिंबल भी मिला है और अगर यहाँ देख सकते हैं तो एक जोड़ा हिरन भी रखा हुआ है, तो ये हिरन यहाँ क्यों और सिंबल क्या है?
देखिए, मेरा जो सिंबल है वो जोड़ा हिरन है और जोड़ा हिरन जो होता है इस बात का प्रतीक होता है कि एक तो आप जानती हैं कि हिरन गतिशील होता है, बहुत तेज़ दौड़ने में, और हमेशा वो आगे की ओर बढ़ता है, प्रगति की ओर।
जी।
तो ये जो हिरन है ये प्रगति का सूचक है। और अभी आप जानती हैं कि नवरात्र का टाइम है, तो भगवती माँ जगदम्बा की बहुत बड़ी कृपा है कि उन्होंने ये चिन्ह मुझे दिया और इससे बड़ी बात मेरे लिए कोई कुछ नहीं हो सकती है।
जी। तो आप इसी प्रगति के साथ आगे बढ़ेंगी, जनता का पूरा समर्थन है।
बिल्कुल बिल्कुल।
जनता को क्या कुछ कहना चाहेंगे, एक अपील हो जाए? चुनाव चिन्ह।
बिल्कुल है जोड़ा हिरन, क्रमांक संख्या 22। जनता से यही अपील है कि वो अपना भरपूर समर्थन और साथ दें और मुझे विजयी बनाएं। मेयर पद के इस प्रयास में उनका ये कदम बहुत ही महत्वपूर्ण है और मैं उनसे यही आशा करती हूँ कि वो अपना आशीर्वाद और सहयोग मुझे ज़रूर देंगे।